हिंद दोस्तों, UPSC CDS के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की एनालिसिस में आपका स्वागत है। और इस वीडियो में हम CDS 1 2019 के आगे के क्वेश्चंस कंटिन्यू करेंगे। हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चंस हमने कवर किए थे, ना आगे के क्वेश्चन देखते हैं। आ, ये सेट डी के अकॉर्डिंग है, सेट डी के अकॉर्डिंग। सो आई थिंक हमने लास्ट क्वेश्चन थर्टीएथ नंबर का किया था, प्लेग्स एंड पीपल्स वाला। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। In 1921, during which one of the following tour Gandhi ji shaved his head and began wearing loin cloth in order to identify with the poor? यानी 1921 में किस टूर के दौरान गांधी जी ने अपने हेड जो है उसे सेव कर लिया और इसके बाद लोइन क्लोथ पहनना शुरू कर दिया उन्होंने, ताकि पुअर्स के साथ वो आइडेंटिफाई कर सकें, रिलेट कर सकें। ये हिंदी पढ़िए। 1921 में किस भ्रमण के दौरान गांधी जी ने अपना सिर मुंडवा लिया और धोती पहनना आरंभ कर दिया ताकि वे गरीबों के समतुल्य पहचाने जा सकें। ऑप्शन है हमारे पास अहमदाबाद, चंपारण, चौरी चौरा, दक्षिण भारत। अब दिखने में ये सवाल तो बड़ा कठिन है, ये सोर्स देखते हैं। देखिए थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री का पार्ट थ्री है, चैप्टर का नाम है Mahatma Gandhi and the nationalist movement. So इस चैप्टर में क्या बताया गया है? इस चैप्टर में गांधी जी के जो हमारा गांधीयन फेज है फ्रीडम स्ट्रगल का, उसके बारे में बात की गई है। तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की तस्वीर आप देख सकते हैं। और मैंने आपको कई दफ़े बताया है कि जो थीम्स वाली NCERT है, इनके बॉक्सेज आप प्रिपेयर कर लें अगर आप सीएपीएफ या सीडीएस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो, क्योंकि यहाँ से आपको सवाल देखने को मिलेंगे ही। तो नेक्स्ट पेज में जब हम आते हैं, देखिए ये फिगर 13.5 है। इस फिगर को देखिए, गांधी जी का काफ़ी प्रसिद्ध चित्र है। और यहाँ पे देखिए चरखा के विषय में बताया गया है और गांधी जी के द्वारा यंग इंडिया नाम का, नाम की पत्रिका निकाली जाती थी, आपने पढ़ा होगा इतिहास में। तो इसके कुछ, इसके कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी यहाँ पे शामिल की गई हैं चरखा से संबंधित। सो, देखिए इस फिगर 13.5 के बारे में क्या एक्सप्लेन किया गया है। Mahatma Gandhi with the charkha has become the most abiding image of Indian nationalism, यानी भारतीय राष्ट्रवाद के लिए जो सबसे प्रमुख इमेज बन गई वो ऑब्वियसली गांधी जी का चरखा था। In 1921, during a tour of South India, Gandhi ji shaved his head and began wearing a loin cloth in order to identify with the poor. तो आप कह सकते हैं कि बिल्कुल वर्बेटिम क्वेश्चन यहीं से प्रिपेयर किया गया है। तो किस टूर में? साउथ इंडिया के टूर के दौरान गांधी जी ने अपने हेड को सेव कर लिया और इसके बाद से लोइन क्लोथ यानी धोती पहनना शुरू कर दिया। और इसके बाद ये सिंबलाइज करता है एस्केटिसिज्म को और एब्स्टिनेंस क्वालिटीज़ को, राइट। तो जो वर्ल्ड है जिस तरीके से कंज्यूमरिस्ट होता जा रहा है मॉडर्न वर्ल्ड में अगर हम देखें तो, तो इस इन सब चीज़ों के बावजूद, इन सब चीज़ों के आप कह सकते हैं कि विपरीत जा करके एब्स्टिनेंस को फॉलो करने का संदेश गांधी जी के द्वारा दिया गया।
तो क्या इसका आंसर अहमदाबाद है? बिल्कुल नहीं। क्या चंपारण है? नहीं। क्या चौरी चौरा है? नहीं। सही आंसर क्या है? Option D, south India. अब ये क्वेश्चन देखिए एक्सट्रीमली टफ है, बट जैसा कि मैंने आपको कहा है ये पहली बार नहीं है। अगर आप UPSC के डिफेंस वाले जो एग्जाम होते हैं उनमें सवाल अगर आप देखें तो बहुत सारे सवाल आपको थीम्स NCERT के बॉक्सेस से देखने को मिल जाएंगे। इनफैक्ट कुछ काफ़ी टफ नेचर के क्वेश्चन हैं। आपको याद होगा जब हमने C I S F A C twenty twenty two यानी लास्ट ईयर वाला जब क्वेश्चन डिस्कस किया था तो हमने देखा था कि काफ़ी सारे जो सवाल हैं, ऑलमोस्ट सारे ही सवाल जो हैं वो थीम्स NCERT के बॉक्सेस से थे और कई सारे जो सवाल है वो थीम्स NCERT के पैराग्राफ से भी थे। अगला सवाल देखिए, Shimla was founded as a hill station to use as strategic place for billeting troops, guarding frontier and launching campaign during the course of. यानी शिमला को हिल स्टेशन के जैसा स्थापित किया गया, क्यों? ताकि स्ट्रेटजिक प्लेस के रूप में यूज किया जा सके, ट्रूप्स वगैरह को बिलेट करना, फ्रंटियर को गार्ड करना, कैंपेन वगैरह चलाना, इन सब चीज़ों के लिए। तो यहाँ पे चार युद्ध के नाम हैं, Anglo Maratha war, Anglo Burmese war, Anglo Gurkha war या एंग्लो अफगान वॉर। दोस्तों ये again themes in Indian history जो पार्ट थ्री है, चैप्टर का नाम है colonial cities, page number three twenty seven. यहाँ पे देखिए हिल स्टेशन के बारे में बताया जा रहा है। As in the case of cantonments, hill station were a distinctive feature of colonial urban development. तो कॉलोनियल अर्बन डेवलपमेंट से संबंधित हिल स्टेशन को एक डिस्टिंक्टिव फीचर के रूप में देखा जा रहा था। और जो हिल स्टेशन की शुरुआत है, जो फाउंडिंग है, ये ब्रिटिश आर्मी के नीड से कनेक्टेड थी। यानी इसके पीछे, आ, कोई टूरिज्म या इस तरीके की बात नहीं थी, बल्कि ब्रिटिश आर्मी के पर्पस को सर्व करने की बात देखने को मिलती है। तो शिमला जो कि प्रेजेंट डे, स्पेलिंग देख लीजिए आप, प्रेजेंट डे इस तरीके से हम लिखते हैं, ये गुरखा वॉर के टाइम पे यानी एंग्लो गुरखा वॉर जो कि 1815 के टाइम पे देखने को मिला, अ, इस टाइम पे इसे स्थापित किया गया। और जो एंग्लो मराठा वॉर है 1818 का, इसके कारण ब्रिटिशर्स का इंटरेस्ट डेवलप हुआ माउंट आबू में, और दार्जिलिंग जो है ये सिक्किम के रूलर से अरेस्ट किया गया। तो ध्यान देने वाली बात क्या है कि जो शिमला है ये फाउंड किया गया गुरखा वॉर के टाइम पे, राइट। तो जो हिल स्टेशन देखने को मिलते हैं आज के डेट में, इसका बेसिकली पर्पस अगर आप देखें हिस्ट्री में जा करके, तो ऑब्वियसली यहाँ पे ब्रिटिश आर्मी की नीड्स को सर्व करना। सो अब देखिए ऐसे क्वेश्चन अगर आपने थीम्स कवर की है और लाइन बाय लाइन अगर आपने चीज़ें ध्यान रखी हैं, क्रोनोलॉजी में समझा है इन चीज़ों को, तो आंसर कर सकते हैं। बट फिर मेरा वही मानना है कि अगर आप कुछ लिमिटेड बुक्स पढ़ रहे हैं, जैसे थीम्स वाली ऑब्वियसली आप पढ़ेंगे अगर आप सीडीएस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो, तो फिर इनसे अगर सवाल आए तो गलत ना हो, और ये गलत तभी नहीं होंगे जब आप इनका बार बार रिविजन करेंगे, राइट। तो दो तीन किताबें रखें या जो भी हमारी NCERT, अगर आप उन्हीं को फॉलो कर रहे हैं तो आप प्रयास करें कि आप जितनी ज़्यादा बार पढ़ पाएँ, चीज़ों को रिलेट कर पाएँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को साथ में करें। अ, इसके अलावा बॉक्सेस पे ध्यान दें कि क्या बात कही जा रही है, कुछ अगर यूनिक सा कोई फैक्ट है।
तो उन चीज़ों को नोट डाउन कर लें। तो इस तरीके से जब आप प्रिपेयर करेंगे तो काफ़ी बेटर वे में आप ऐसे डिफिकल्ट क्वेश्चन भी कर पाएंगे। इसके अलावा मैं आपको और रिकमेंड करूंगा कि अगर आप जैसे पैटर्न ऑब्जर्व करते हुए चल रहे हैं, मान लीजिए अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किया पिछले पाँच सात सालों का, और वहाँ से अगर आप देख रहे हैं कि सेवन्थ एट की NCERT के बॉक्सेस से भी काफ़ी सारे सवाल आ रहे हैं, तो उन चीज़ों को ऑब्वियसली आप उन पर ज़्यादा ध्यान दें। अब बाकी के वॉर्स हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे because ये हमने ऑलरेडी कवर किया है, आप जा कर के चेक करिए History Playlist में। अगला सवाल देखिए, Which politician in British India had opposed to a Pakistan that would mean Muslim Raj here and Hindu Raj elsewhere? यानी किस पॉलिटिशियन के द्वारा पाकिस्तान के उस आइडिया को अपोज किया गया जिसका मतलब यह था कि मुस्लिम राज यहाँ और हिंदू राज कहीं और। ठीक है, तो इसे समझते हैं हम लोग। ऑप्शन है हमारे पास खान अब्दुल गफ्फार खान, सिकंदर हयात खान, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद या रफ़ी अहमद किदवई। दोस्तों अगेन ये themes in Indian history part three है और चैप्टर का जो नाम है अंडरस्टैंडिंग पार्टीशन, यानी पार्टीशन जो देश का विभाजन हुआ इसे आ, समझाने के लिए ये चैप्टर है। और कई सारी बातें हैं, वैसे बॉक्सेस पे ध्यान देते चलिए। देखिए मुस्लिम लीग के बारे में कहा जा रहा है, तो पहली चीज़ तो यही पूछ ली जाती है कि कब स्थापित की गई, तो 1906 में, कहाँ पे, ठीक है, और किनके द्वारा, ये सब बातें ज़रूर आप ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इन सबको हमने कवर किया है कई बार। और नेक्स्ट देखिए यहाँ पे पाकिस्तान रेजोल्यूशन के बारे में बताया जा रहा है। तो सबसे पहला सवाल यही पूछ लिया जाता है कि पाकिस्तान रेजोल्यूशन कब प्रस्तुत किया गया, तो ईयर क्या इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 1940 में। दूसरा सवाल ये पूछ लेते हैं, स्टेट पीएससी में बहुत बार पूछा है इन्होंने कि कहाँ पे, तो पाकिस्तान रेजोल्यूशन प्रस्तुत किया गया लाहौर में, ठीक है, इसलिए लाहौर रेजोल्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। I think यहाँ पे बताया गया है या नहीं, आ, देखता हूँ मैं। यस, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इन्होंने एक्सप्लेन किया इस आइडिया को। तो दो बातें हो गई। तीसरी बात ये कि किनके द्वारा प्रस्तुत किया गया ये भी पूछा जाता है, तो नाम ध्यान रखिएगा सिकंदर हयात खान। तो अब इसे समझते हैं कि पूरा कॉन्टेक्स्ट क्या था। दोस्तों देखिए पाकिस्तान रेजोल्यूशन जो प्रस्तुत किया गया 1940 में, यहाँ पे सबसे खास बात आपको ये समझनी है कि जब मुस्लिम लीग मूव करती है इस रेजोल्यूशन को, तो यहाँ पे एक ऑटोनॉमी की बात की जाती है। किस, किसके ऑटोनॉमी की, तो autonomy for the Muslim majority areas of the subcontinent, यानी सब कॉन्टिनेंट में जो मुस्लिम मेजोरिटी एरियाज हैं इनके ऑटोनॉमी की बात की जाती है। ये थोड़ा एम्बिगुअस सा रेजोल्यूशन होता है because partition या फिर पाकिस्तान के बारे में डायरेक्ट मेंशनिंग नहीं देखने को मिलती। इनफैक्ट जो सिकंदर हयात खान है जो कि पंजाब प्रीमियर थे और यूनियनिस्ट पार्टी के लीडर भी थे, इन्होंने ये कहा, इस रेजोल्यूशन को ड्राफ्ट किया। हाँ, तो यही सवाल आपसे पूछा जाता है कि ड्राफ्ट किनके द्वारा किया गया था पाकिस्तान रेजोल्यूशन को, तो ये नाम ध्यान रखिएगा। तो इन्होंने डिक्लेयर किया पंजाब असेंबली स्पीच में 1941 में, और इन्होंने पाकिस्तान के उस आइडिया को अपोज किया जिसका मतलब ये था कि मुस्लिम राज यहाँ और हिंदू राज कहीं और। तो अगर पाकिस्तान के इस टाइम के कॉन्टेक्स्ट को अगर हम देखें तो इनका ये कहना था, if Pakistan means unalloyed Muslim Raj in the Punjab then I will have nothing to do with with it. और इसके बाद इन्होंने इस आइडिया को रीइटरेट किया और एक लूज यानी यूनाइटेड कन्फेडरेशन की बात की गई जिनमें कंसिडरेबल ऑटोनॉमी तो मिलनी ही चाहिए। यहाँ पे सही आंसर हमारा ऑप्शन बी है, सिकंदर हयात खान। और इसके पीछे के कॉन्टेक्स्ट को हमने समझा, ये बात हो रही है पाकिस्तान रेजोल्यूशन की 1940, लाहौर, प्रस्तुत ड्राफ्ट किनके द्वारा किया गया, सिकंदर हयात खान। हालांकि देखिए अगर प्रस्तुत करने की बात की जाएगी तब नाम आएगा फजलुल हक का। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, देखिए ड्राफ्ट करने की बात आएगी यानी तैयार किनके द्वारा किया गया तो ऑब्वियसली नाम होगा सिकंदर हयात खान का। और प्रेजेंट करने की जब बात आएगी, प्रस्तुत करने की, तो नाम होगा फजलुल हक जी का। और ये 1940 की बात है। सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं बार बार आपको बता रहा हूँ यहाँ पे, तो इन चीज़ों को आप नोट डाउन कर लें। अगला सवाल देखिए, एक साइड में ऑथर है, दूसरी साइड में बुक का नाम दिया गया। तो शेखर बंदोपाध्याय जी की बुक काफ़ी ज़्यादा फेमस है, हिस्ट्री ऑप्शनल के लोग काफ़ी ज़्यादा पढ़ते हैं और सिविल सर्विसेज में भी एक साल I think चार पांच सवाल डायरेक्टली इस बुक से देखने को मिले थे और वो काफ़ी टफ नेचर के क्वेश्चन थे। तो इसके बाद से ये बुक और भी ज़्यादा सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट्स के द्वारा पढ़ा जाने लगा। और बुक का नाम क्या है आपने सुना होगा, Plassey to partition, a history of modern India. तो ए तो टू के साथ मैच होगा। यहाँ पे दो ऑप्शन देखिए एलिमिनेट हो जाते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं फिर आपके ऐसे सवालों को सही करने के। इसके बाद अगर सर्वपल्ली गोपाल की बात करें तो ये डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी के पुत्र हैं और इन्होंने दो बायोग्राफीज बेसिकली लिखी हैं, एक तो अपने पिताजी पर लिखी हैं और दूसरी जवाहरलाल नेहरू जी के ऊपर। तो इसे अगर हम मैच करें तो टू वन टू वन केवल एक ही ऑप्शन में है। देखिए सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी है, टू वन फोर थ्री। देखिए बाकी के बुक के नाम आप ध्यान रखें because कई बार जो है इनसे दूसरे तरीके से सवाल फ्रेम कर लिए जाते हैं। तो बाकी अगर हम मैच करें डेविड हार्डीमैन, देखिए डेविड हार्डीमैन जो है ये भी मॉडर्न हिस्ट्री के काफ़ी बड़े लेखक हैं, कई सारी किताबें इनके द्वारा लिखी गई हैं और ज़्यादातर जो किताबें हैं वो गांधी जी के नॉन वायलेंट आइडियाज़ पर हैं, गांधी जी की बायोग्राफी पर हैं। तो इनकी काफ़ी प्रसिद्ध बुक है Gandhi ji in his time and ours, और इन्होंने काफ़ी अच्छे से कंपेयर किया है कि किस तरीके से गांधी जी के आइडियाज़ रेलेवेंट हैं और कौन कौन सी खास बातें थी। तो ये नाम ध्यान रखिएगा। इसके बाद चौथा देखिए ज्ञानेंद्र पांडे जी के द्वारा the ascendancy of the Congress in Uttar Pradesh ये बुक लिखी गई है। तो सही मैच यहाँ पे ऑप्शन बी है। कई सारे हिस्ट्री के सवाल और भी हैं, आइए कवर करते हैं। ये क्वेश्चन मैंने स्टार्टिंग में ही कवर करा दिया था। The Deccan Agriculturist Relief Act of 1879 was enacted with which one of the following objective. देखिए यहाँ पे डेक्कन एग्रीकल्चरिस्ट रिलीफ एक्ट की बात की जा रही है, तो जो डेक्कन रायोट्स थे, अगर आपने थीम्स पढ़ी होगी तो डेक्कन रायोट्स का नाम आपने सुना होगा। इनसे संबंधित अगर आप पिछले प्रश्न पत्र देखेंगे तो 2017, 18, 19 इनमें बहुत ज़्यादा सवाल पूछे जा रहे थे। सीएपीएफ में पूछा गया, सीडीएस में रेपिटेडली क्वेश्चन देखने को मिला। और हालांकि अभी रिपीट नहीं हुए हैं एक दो सालों से, तो दोबारा रिपीट होने के चांसेस हैं। क्वेश्चन घुमा फिरा करके पूछ लिया जाता है बार बार, और डायरेक्ट सवाल नहीं है, रिपीटेड लाइन बाय लाइन नहीं है, बट टॉपिक यही रहता है। तो ये मैंने आपको पूरा पढ़ा दिया है, आप सारी एनालिसिस फॉलो करिए सीडीएस की जितनी भी हमने कवर की हैं। काफ़ी डिटेल से मैंने इस क्वेश्चन को और इसके साथ सात आठ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को इसी टॉपिक से कवर किए थे। देखिए मैं आपको ब्रीफ में समझा देता हूँ डेक्कन राइट के पीछे की कहानी। आ, सबसे पहले अमेरिकन सिविल वॉर के टाइमलाइन को समझिए। देखिए 1861 की बात है और जो कॉटन सर्कल्स थे ब्रिटेन में, इनमें काफ़ी ज़्यादा पैनिक स्प्रेड हो गया। इसके पीछे का रीज़न ये था कि जो रॉ कॉटन की इंपोर्ट है अमेरिका में, ये लेस देन थ्री परसेंट हो गए नॉर्मल के मुकाबले। तो लेस देन थ्री परसेंट होने का मतलब आप समझ सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम की सिचुएशन देखने को मिली। इनफैक्ट इंडिया में जो कॉटन, वैसे किसान जो कॉटन को प्रोड्यूस कर रहे थे वो काफ़ी ज़्यादा लॉसेज में चले जाते हैं। और यहाँ पे पढ़िए सबसे इम्पोर्टेंट बात, कॉटन के प्राइसेज जो हैं काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इनफैक्ट कॉटन प्राइसेस आसमान छूने लगते हैं। तो जो बॉम्बे के एक्सपोर्ट मर्चेंट्स होते हैं उन्हें लगता है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम कॉटन अपने पास सिक्योर कर लें ताकि ब्रिटिश के डिमांड्स को फुलफिल कर सकें और खूब सारा मुनाफा कमाएं, because import जो है वो काफ़ी ज़्यादा घट गया। तो इसमें क्या हुआ, इसके कारण they gave advances to urban sahukar who in turn extended credit to those rural money lenders. यानी सिंपल सी बात है कि जो अर्बन साहूकार से जो इन चीज़ों की सप्लाई कर रहे हैं उनको काफ़ी ज़्यादा क्रेडिट मिला मर्चेंट्स के द्वारा, और ये पैसे जो है मनी लेंडर जो है इन पैसों को किसानों तक फॉरवर्ड करते गए। अब चूंकि किसानों को काफ़ी सारा क्रेडिट मिल गया है तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि जो कॉटन का प्रोडक्शन है वो भी बूम हो गया और इनफैक्ट कॉटन की जो पैदावार है ये डबल हो गई। तो इस कारण से, लेकिन देखिए नुकसान सबसे ज़्यादा फिर किसानों को ही हुआ फ़ायदा होने की बजाय। और ये क्यों हुआ, इसका सिंपल सा रीज़न ये है कि कॉटन की प्रोडक्शन बढ़ गई तो जो कीमतें थी वो घट गई, लेकिन यहाँ पे जो रिच पीजेंट्स हैं इनको तो फ़ायदा हुआ, लेकिन जो ज़्यादातर मेजोरिटी के किसान हैं, जो छोटे किसान हैं, इनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ। क्यों? क्योंकि इनके जो जिन्होंने कर्ज लिया था और कर्ज के पैसे से खेती की थी उन्हें वो कर्ज चुकाने भी तो थे और उस बेसिस पे मुनाफा हुआ नहीं, राइट। तो कोई ज़रूरी नहीं है हर बार प्रोडक्शन बढ़ेगी तो किसानों को फ़ायदा ही होगा। हालांकि इसके अलावा और भी कई सारी इससे रिलेटेड बातें हैं जो हमने ऑलरेडी कवर की हैं, यहाँ हम ब्रीफ में डिस्कशन रखेंगे। इन चीज़ों से तो वैसे लाइन बाय लाइन क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, सीडीएस में, एनडीए में, कई सारे एग्जाम्स में। सो नाम ध्यान रखिएगा डे, डेक्कन रायोट कमीशन का। बेसिकली डेक्कन रायोट की रिपोर्ट होती हैं और इंक्वायर किया जाता है उन डिस्ट्रिक्ट में जहां पे रायोट्स फैले थे, रिकॉर्ड स्टेटमेंट लिए जाते हैं रायोट्स के, यानी किसान के जिन्होंने खेती की है, साहूकार के, आई विटनेस के, सबके रिकॉर्ड भी लिए जाते हैं। तो इसके बाद देखिए डेक्कन रायोट कमीशन के बाद देखिए अगर रिफॉर्म्स की बात करें तो जो रेओट्स हैं उन्हें ऑब्वियसली काफ़ी सारा, अ, जो डेवियस डिसीटफुल ये काम भी हो रहे थे, और इन्होंने कंप्लेन भी किया किसानों ने मनी लेंडर्स के खिलाफ कि जो लॉज हैं इन्हें मैनिपुलेट किया जा रहा है, कानून को, कानून में हेरा फेरी की जा रही है, अकाउंट्स वगैरह की फोर्जरी की जा रही है। और इस कारण से ऑब्वियसली ये one of the major reason था, जितने लोन लिए नहीं जा रहे थे पाँच का पचपन बना करके दिखाया जा रहा था। और 1859 में आप देखें तो इनफैक्ट ब्रिटिशर्स जो हैं ये एक लिमिटेशन लॉ भी पास करते हैं, और इसमें ये कहा जाता है कि ये रेओट्स हैं यानी किसान हैं और यहाँ पे मनी लेंडर है, इनके बीच जो कॉन्ट्रैक्ट होगा ये तीन साल मैक्सिमम का होगा, वैलिडिटी थ्री इयर्स है, और सारी चीज़ें चेक भी होंगी कि कितना इंटरेस्ट बना, अ, कितना इंटरेस्ट बढ़ गया, कैसे बढ़ा, कितनी पेमेंट हुई। तो इन चीज़ों, इन चीज़ों से बचने के लिए इनका भी तरीका मनी लेंडर्स ने निकाल लिया। और देखिए हर तीसरे साल में एक नया बॉन्ड साइन करवाया जा रहा था रेओट से, और जब नया बॉन्ड साइन होता था तो जो अनपे-, अनपेड बैलेंस होती थी, लेट सपोज देखिए एक लाख रुपए मान लीजिए, हालांकि ये काफ़ी ज़्यादा है आज के कंटेक्स्ट में, उस टाइम के कंटेक्स्ट में अगर हम देखें तो, तो ये मान लीजिए तीन लाख बन गया। तो अब क्या करेंगे कि इस, ये जो तीन लाख है ही, अब ये जोड़ा जाएगा प्रिंसिपल में, इसके बाद से फिर इस पर इंटरेस्ट बनेगा। तो इस तरीके से, अ, रुकी नहीं थी प्रॉब्लम्स। वैसे हम सवाल की तरफ आते हैं। सो यही था ना, हाँ। क्या ऑब्जेक्टिव था? पहला ये कहा जा रहा है कि restore lands to the dispossessed peasant, यानी वैसे किसान जिनकी लैंडें चली गई है उन्हें रीस्टोर करना उनकी लैंड्स को। दूसरा ये कहा जा रहा है कि फाइनेंशियल असिस्टेंस देना किसानों को सोशल और रिलीजियस ओकेजन के टाइम पे। तीसरा यह है कि रेस्ट्रिक्ट करना sale of land for indebtedness to outsiders, यानी, अ, जो लैंड की सेलिंग हो रही है उन्हें रोकना, ठीक है। जब कर्ज बढ़ जाता था तो किसान मजबूरी में अपने लैंड को सेल कर रहे थे आउटसाइडर्स को। और चौथा ये कहा जा रहा है कि लीगल एड देना इनसॉल्वेंट्स किसानों को। अब देखिए ये चीज़ भले ही आपको डायरेक्टली ना देखने को मिले, बट अभी हमने देखा किसी प्रकार के लैंड रिस्टोरेशन की तो बात ही नहीं की गई, फाइनेंशियल स्टेशन, अ, फाइनेंशियल असिस्टेंस की कोई बात नहीं की गई, तो एलिमिनेट आप कर सकते हैं। कहीं लीगल एड की बात हमने देखी नहीं, लेकिन ये प्रोविज़न हो सकता है because हम देख रहे हैं कि इनडेप्टनेस बढ़ रही है और इनडेप्टनेस के कारण ही, अ, जो प्रॉब्लम है जैसे लैंड वगैरह सेल कर देना आउटसाइडर को, तो इस तरीके की प्रोविजंस हो सकते हैं। तो सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी है। तो इस टॉपिक को आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, मैंने ऑलरेडी करवाया भी है प्रीवियस ईयर के एनालिसिस में। The Damine Koh was created by the British government to settle which one of the following communities. तो ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। अ, इसका सही आंसर जानने से पहले हम इसके सोर्स देख लेते हैं। अगेन हम अपना रुख करते हैं themes in Indian history part three की ओर। देखिए द संथाल पायोनियर सेटलमेंट्स की बात की जा रही है, यानी पायोनियर सेटलमेंट्स मतलब सबसे पहले जो सेटलर्स हैं, अ, उनकी बात की जा रही है संथाल्स के बारे में।
देखिए यहाँ पे कई सारी बैकग्राउंड की इन्फॉर्मेशन है, बट हम इसे कवर नहीं करेंगे because ये थीम सीरीज में हम ऑलरेडी कवर करने वाले हैं। फिलहाल आप ये समझिए, the Santhal were given land and persuaded to settle in the foothills of Rajmahal. तो राजमहल की फुट हिल्स में, अ, जो संथाल इन्हें लैंड दिए गए और, अ, सेटल करने के लिए बात की गई। और 1832 में एक काफ़ी बड़ा जो लैंड का एरिया है इसे डिमार्केट कर दिया गया दमीने कोह के रूप में। ये बेसिकली इसलिए किया गया क्योंकि डिक्लेयर करना था इस लैंड को कि ये जो लैंड है ये संथाल्स का लैंड है और इसमें, इसी में इन्हें रहना है, अ, प्लो एग्रीकल्चर को प्रैक्टिस करना है और सेटल्ड पीजेंट्स के रूप में जीवन जीना है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या है? Option A. देखिए ये सेम सवाल एनडीए में पूछा गया था, एनडीए टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, और वहाँ पे ये पूछा गया कि दमीने को कब डिक्लेयर किया गया। तो ईयर भी इंपॉर्टेंट है, रिपीट हो सकता है ये सवाल, ध्यान रखिएगा, 1832 में। वैसे यहाँ पे देखिए ये 1832 में डिक्लेयर किया गया दमीने कोह को, और इसके कुछ सालों के बाद अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है, इससे पहले भी कई सारे रिवोल्ट्स देखने को मिले हैं, जिनमें जो सबसे मेजर रिवोल्ट माना जाएगा दो सालों पहले 1855 में संथाल रेबेलियन का। तो पहली, पहला क्वेश्चन तो यही आपसे पूछ लिया गया है कई बार एग्जाम्स में कि संथाल रेबेलियन के प्रणेता कौन थे, किनके द्वारा ये लीड किया जा रहा था। तो बेसिकली चार ब्रदर्स थे, लेकिन इनमें दो का नाम सबसे प्रमुखता से आता है। कौन कौन से? सीदो, कान्हू, चांद एंड भैरव। स्टार्टिंग वाले नाम जरूर ध्यान रखें, सीडीएस में कई बार पूछा गया और भी अन्य कई एग्जाम्स में पूछे गए। सीदो कान्हू के द्वारा लीड किया गया। ईयर कौन सा था? 1855। इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखिएगा because अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले बहुत कम ही रिवोल्ट्स देखने को मिले हैं और इनमें ये मेजर था। और संथाल रेबिलियन के बारे में ये इंपॉर्टेंट बातें थी, ईयर एक तो और दूसरा नाम। सही आंसर क्या है? Option A. वैसे इसके बैकग्राउंड में और भी कई सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं और वो हम, वो मैंने कवर भी किया है ऑलरेडी। हिस्ट्री प्लेलिस्ट में जो रिवोल्ट्स हैं, जैसे संन्यासी रेबेलियन है और भी कई सारे अपराइजिंग्स हैं, तो उनसे भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो उनमें ये एक संथाल रेबेलियन काफ़ी मेजर है। हाँ, एक बात और मुझे अभी ध्यान आया, हूल ये एक टर्म है। तो हूल का मतलब बेसिकली अगर आप देखें लैंग्वेज में तो ये होता है रिवोल्ट। तो इस वजह से कई बार हूल रेबेलियन भी कहा जाता है संथाल रेबेलियन को लोकल लैंग्वेज में। सही आंसर ऑप्शन ए है। अगला सवाल देखिए, the limitation law which was passed by the British in 1859 addressed which one of the following issue. तो अभी आपको ध्यान होगा पिछले ही स्लाइड में हमने देखा लिमिटेशन लॉ के बारे में कि जब डेक्कन रायोट्स हो गए तो इसके बाद लिमिटेशन लॉ लाया गया। और ये लॉ क्या था? ये लॉ एक तरीके से कॉन्ट्रैक्ट, जैसे लोन, सबसे पहले इस साइड में रेओट्स हैं, किसान हैं, और इस साइड में मनी लेंडर है।
तो जो भी यहाँ पे कर्ज दिया जा रहा है किसानों को, तीन सालों के लिए इसकी मैक्सिमम लिमिट होगी और तीन साल के बाद सारी अकाउंट्स की चेकिंग होगी और तीन साल से ज़्यादा का लोन नहीं दिया जाएगा। तो ऑप्शन बी देखिए, loan bond signed between money lender and ryots would have validity only for three years, यानी तीन साल का ही कॉन्ट्रैक्ट होगा, पंद्रह बीस साल पच्चीस साल ऐसे कॉन्ट्रैक्ट नहीं होंगे। हालाँकि हमने देखा था कि इसके बावजूद भी जो है वो मनी लेंडर हर तीसरे साल में एक नया, एक नया कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाते हैं और इसमें क्या प्रोविज़न होता है कि पिछले जितने भी इंटरेस्ट हैं उसे प्रिंसिपल्स के रूप में जोड़ा जाता है। तो इस तरीके से मिसयूज किया जाता है। हालाँकि हमारा सही आंसर ऑप्शन बी है। इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान रखिएगा। जब ऐसे थीम से सवाल आते हैं तो फिर ऐसे सवाल स्किप नहीं करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रिवोल्ट ऑफ 1857 में डंका शाह के नाम से किन्हें जाना जाता था? शाहमल, मौलवी अहमदुल्ला शाह, नाना साहिब या तात्या टोपे। देखिए जो themes in Indian history part three book है, सारे ही सवाल तो अभी यहीं से पूछे जा रहे हैं, हमने इस पेपर में देखा है। रेबल्स इन द राज वाला चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे टू रेबल्स को स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है, एक है शाहमल और दूसरा है मौलवी अहमदुल्ला शाह। तो जो शाहमल हैं ये उत्तर प्रदेश के बरौत परगना से अपना संबंध रखते हैं। बेसिकली जाट कल्टीवेटर्स के क्लेन से ये आते हैं, जिनकी जो किनशिप टाई होती है वो चौरासी देश में होती है। चौरासी देश, देश का मतलब यहाँ पे गांव है, तो ध्यान रखिएगा इस टर्म को, because जो शाहमल है ये हेडमैन को मोबिलाइज करते हैं और जो कल्टीवेटर्स हैं इन्हें मोबिलाइज करते हैं चौरासी गाँव में जा जाकर, और इसके बाद लोगों को अर्ज करते हैं कि क्यों ब्रिटिशर्स जो हैं ये आ, किस तरीके से परेशानी का सोर्स है 1857 के रिवॉल्ट के कंटेक्स्ट में अगर हम देखें तो। और इसके बाद मोटिवेट भी किया जाता है कल्टीवेटर्स को गवर्नमेंट बिल्डिंग्स में अटैक करने के लिए, ब्रिजेज वगैरह को डिस्ट्रॉय करने के लिए। क्यों? क्योंकि ये सभी चीज़ें ब्रिटिश राज की, ब्रिटिश राज के प्रतीक थे। मौलवी अहमदुल्ला शाह की बात करें तो डंका शाह के नाम से इन्हें जाना जाता था, यानी मौलवी विद द ड्रम। इनके पास एक डंका होता था, ड्रम होता था। और यहाँ पे एक बैटल ऑफ चिन्हट है, ये भी बहुत बार एग्जाम्स में पूछा गया है। ध्यान रखिएगा कि बैटल ऑफ चिन्हट में ये फेमस बैटल लीड करते हैं और हेनरी लॉरेंस के नेतृत्व में ब्रिटिशर्स यहाँ पे नेतृत्व करते हैं और इन्हें बैटल ऑफ चिन्हट में हरा दिया जाता है। और हालाँकि क्रेज और पावर के रूप में इन्हें देखा जाता है और कुछ जो हैं इन्हें इनविंसिबल मानते हैं, मैजिकल पावर्स हैं इनके पास और ब्रिटिशर्स भी इन्हें नहीं मान सकते। तो सही आंसर क्या है यहाँ पे? ऑप्शन बी। इनके बारे में भी हमने देखा डिटेल में, ऑप्शन बी यहाँ पे सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the summary settlement of 1856 was based on which of the following assumption, यानी 1856 में जो समरी सेटलमेंट लाया गया ये किस एजम्पशन पर आधारित था? तालुकदार जो हैं ये राइटफुल ओनर हैं लैंड के, तालुकदार इंटरलोपर हैं और इनका लैंड में कोई परमानेंट, परमानेंट स्टेक नहीं है। तीसरा ये कहा जा रहा है जो तालुकदार हैं could evict the peasant from the land, यानी लैंड से लैंड जो पीजेंट के लैंड है उनसे हटा सकते हैं तालुकदार। और चौथा ये कहा जा रहा है कि जो तालुकदार हैं ये रेवेन्यू का एक पोर्शन लेंगे जो कि स्टेट्स में फ्लो करेगा।
सो अगेन ये थीम्स NCERT का पार्ट थ्री है और तालुकदार के बारे में बताया जा रहा है। हालांकि इसमें कई सारी बातें हैं, पूरा डिस्कशन हम करेंगे थीम्स NCERT में, बट फिलहाल आप ये समझिए तालुकदार को आप बिग ज़मींदार कह सकते हैं। तो समरी सेटलमेंट 1856 में जो लाया गया ये इस एजम्पशन पर आधारित था कि जो तालुकदार है ये इंटरलोपर हैं, इनका कोई परमानेंट स्टेक नहीं है, यानी आप कह लें कि अस्थायी रूप से मालिकाना हक नहीं है ज़मीनों पर। इन्होंने अपनी होल्डिंग को स्थापित किया है फोर्स के थ्रू, फ्रॉड के थ्रू। तो इस वजह से जो समरी सेटलमेंट है ये प्रोसीड किया गया ताकि तालुकदार को हटाया जा सके जहां भी पॉसिबल हो। तो सही आंसर क्या है हमारा? The talukdar were interloper with no permanent stake in the land. Direct theme से क्वेश्चन है, थीम्स NCERT का ये सवाल है। सो आई थिंक और भी हिस्ट्री के क्वेश्चन हैं क्या? सो हिस्ट्री से इतने ही सवाल थे, हमने सारे सवाल यहाँ पे कवर कर लिए हैं और पॉलिटी, ज्योग्राफी, इनसे भी कई सारे क्वेश्चन हैं, उन्हें भी हम लोग जल्द कवर करते हैं। सो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद है ये सीरीज़ आपको हेल्पफुल लग रही होगी। आप अपने राय अथवा विचार कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। धन्यवाद।